अगर आप एक नया फ़ोन लेने की प्लानिंग कर रहे हो या फिर आपके पास एक ऑलरेडी एक नया फ़ोन है तो ये वीडियो आपको ज़रूर देख लेनी चाहिए। अगर आपको एक नया फ़ोन लेना है, लंबे टाइम तक यूज़ करना है, तो आपको AMOLED display कभी नहीं खरीदनी चाहिए, चाहे वो पीओलेड डिस्प्ले हो, AMOLED display हो या फिर सुपर AMOLED display हो। वैसे तो AMOLED display के अंदर आपको अच्छे कलर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, अच्छे अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। और कोई भी फ़ोन का आप रिव्यू चेक करते हो तो वहाँ पे बड़े बड़े टेक क्रिएटर से भी AMOLED display रिकमेंड की जाती है। और मैंने भी काफ़ी वीडियोस में बताया है कि AMOLED display वाला फ़ोन काफ़ी अच्छा है। बीस हज़ार की रेंज में भी काफ़ी अच्छे खासे फ़ोन AMOLED display के साथ मैंने बताए हैं। लेकिन आज ऐसा क्या हुआ कि मैं ये बोल रहा हूँ कि आपको AMOLED display नहीं लेनी चाहिए या फिर आपको LCD display लेनी चाहिए। क्या हुआ है ऐसा, क्या ऐसा रिजल्ट आया है या फिर क्या ऐसे नतीजे आए हैं जिसकी वजह से मैं ये आपको बोल रहा हूँ कि AMOLED display आपको नहीं लेनी चाहिए। आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। तो देखो यार, जब भी कोई नया मार्केट में फ़ोन आता है तो हम ये देखते हैं कि हमें कम प्राइस पे अच्छे फीचर्स का फ़ोन मिले, जैसे कि AMOLED display हो, अच्छा प्रोसेसर हो, बड़ी बैटरी हो या फिर कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो। और अगर कंपनी की ओर से देखें तो कंपनी ये देखती है कि अगर हम जितने भी यूनिट बेचते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हमारा प्रॉफिट हो, लेकिन अगर उन्होंने प्राइस ज़्यादा कर दिया तो पता है कि यूज़र फ़ोन को नहीं खरीदेगा और प्राइस कम रखेगा, अच्छे फीचर्स देगा तो कंपनी का वहाँ पे लॉस होगा। तो वहाँ पे सारा मामला उलझ जाता है। तो वहाँ पे कंपनी कॉस्ट कटिंग करती है, एक अच्छा फ़ोन बना देती है कंपनी, AMOLED display दे देती है, बड़ी बैटरी भी दे देती है, अच्छा प्रोसेसर, कैमरा अच्छा दे देता है। तो वहाँ पे कई फ़ोन में आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि काफ़ी सारे ब्लोटवेयर देखने को मिलते हैं, अलग अलग तरह तरह की आपको जगह जगह पे ऐड देखने को मिलती है, तो वो वहाँ पे डाली जाती है। और कई फ़ोन आपको देखने को मिल जाते हैं स्टॉक एंड्रॉयड, तो वहाँ पे ज़्यादा कॉस्ट कटिंग नहीं होती। लेकिन उसके बाद भी एक नया सीन स्टार्ट होता है जिसकी वजह से हमें ये लगता है कि एक अच्छा फ़ोन है और कंपनी को प्रॉफिट भी होता है, प्राइस भी इतना ज़्यादा नहीं होता। कंपनी हमारी नज़रों में एक अच्छा फ़ोन बनाने के लिए क्या करती है, हमें AMOLED display दिखाती है, अच्छा प्रोसेसर दिखा देती है, सारी चीज़ें अच्छी दिखाती है, लेकिन वहाँ पे जो कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं फिर वो लो क्वालिटी के कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि कंपनी को चाहिए प्रॉफिट। और लो क्वालिटी के कंपोनेंट्स लगेंगे तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि फ़ोन हमारा कितने टाइम से चल सकता है या फिर हमें बाद में क्या क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। ये अभी मैंने खुद पर्सनल देखा है और आपको वीडियोज़ भी दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आई बटन में दे दूँगा, वो आप वीडियो जाके देख सकते हो। AMOLED display वाले फ़ोन है पैंतीस पैंतीस तीस तीस हज़ार के, उनके अंदर भी प्रॉब्लम आई है, जिनके अंदर AMOLED display है, पिक्सल डैमेज हो गया, ग्रीन लाइन आ गई, या फिर काफ़ी सारे फ़ोन ऐसे हैं जिनके अंदर जो मदरबोर्ड इश्यूज़ हमें देखने को मिले हैं। तो ये इसी वजह से आते हैं। हम देखते हैं एक अच्छा फ़ोन बीस हज़ार के अंदर भी हम एक AMOLED display का फ़ोन देखते हैं, लेकिन वहाँ पे हमारी गलती रहती है, हम AMOLED display देखते हैं लेकिन जो फ़ोन की लाइफ टाइम है वो हम नहीं देखते। अगर आपको एक बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक फ़ोन रखना है तो आपको AMOLED display अवॉइड करनी चाहिए, वो आपको नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि उसके अंदर बाद में प्रॉब्लम आएगी।
और अगर आप LCD लेते हो तो आप इजीली लंबे टाइम तक यूज़ कर पाओगे, क्योंकि उनके अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। एक अच्छा फ़ोन बनता है, उसके अंदर अच्छे जो कंपोनेंट्स है वो लगाए जाते हैं। अगर हमें सारे फीचर्स अच्छे चाहिए तो उसके अंदर प्रॉब्लम तो बाद में आएगी। अगर आपको AMOLED display चाहिए तो आपको फ्लैगशिप फ़ोन लेते हो तो वहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि प्राइस भी उनके ज़्यादा होते हैं। अगर आप पंद्रह, बीस, तीस हज़ार तक फ़ोन लेते हो, AMOLED display और ips display आपके सामने दो ऑप्शन हैं। अगर आपको अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं लेकिन IPS LCD display है ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको लेनी चाहिए, इजीली ले लो। वहाँ पे कोई भी बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है AMOLED और LCD में। लेकिन अगर आप कम प्राइस पे AMOLED display देते हो तो बाद में प्रॉब्लम आएगी, जैसे कि पिक्सल डैमेज हो जाते हैं या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाएगी, डिस्प्ले के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाएगी। बस यही कारण है जिसकी वजह से मैं ये बोल रहा हूँ कि आपको AMOLED display छोड़ के LCD display लेनी चाहिए अगर आपको एक लंबे टाइम तक फ़ोन यूज़ करना है। अभी पिछले ही दिनों मैंने आपको तीन चार ऐसी वीडियोज़ दी हैं जिनके अंदर डिस्प्ले के अंदर प्रॉब्लम आई है, जिसके अंदर सिर्फ AMOLED display है। ग्रीन लाइन की वीडियो मैंने काफ़ी सारी आपको दी है, बस यही कारण रहा है। और अभी तक भी ग्रीन लाइन इश्यूज़ आ रहे हैं, आप में से भी किसी के आए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वो डिस्प्ले के अंदर इसी वजह से आए हैं क्योंकि कब प्राइस फ़ोन का कम होता है और हम AMOLED display देखते हैं तो वो बाद में प्रॉब्लम आई उनके अंदर पिक्सल डैमेज की। लेकिन आप देखोगे तो LCD जो पैनल रहे हैं उनके अंदर अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। LCD पैनल का आप फ़ोन लेते हो तो उसके अंदर अच्छे कंपोनेंट्स यूज़ किए जाते हैं जिसकी लाइफ टाइम जो होती है वो ज़्यादा होती है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद बस यही है। AMOLED और LCD display में जो हमारा नज़रिया बन चुका है कि AMOLED अच्छी है, LCD अच्छी नहीं है, तो बस इसी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई है। बाकी आपको क्या लगता है कि AMOLED ही बेस्ट है या फिर LCD बेस्ट है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।